हे दोस्तों मेरा नाम है विवेग और आज के particular वीडियो में हम बात करने वाले हैं BC Roy दुर्गापूर कॉलेज के बारे में चो एक बहतरीन कॉलेज है और दुर्गापूर में अगर NIT दुर्गापूर के बाद कोई कॉलेज फेमस है वो है BC Roy कॉलेज ये कॉलेज दो भाग में दिवाइड है एक पहले मिलता है आपको Engineering College दूसरा मिलता है Pharma College आज हम बात करेंगे Engineering College के बारे में फार्मा College के बारे में मने टॉप 24 फार्मसी पारे में बात किया था उस वीडियो में आप वीडियो को जरूर्द दाके देखिए इसमें बहुत knowledge है आज हम बात करें Engineering College के ब computer science artificial intelligence में सिर्फ 30 seats रखे हैं इसके इलावा computer science और electronics में आपको 120 seat देखने को मिलता है इस college में बात कुरूँ दोस्तों तो basic infrastructure के नाम पर college आपको सब कुछ provide करता है ground से लेकर common room, hostel facility और सब कुछ आपको देखने को मिल जाएगा क्योंकि college जो है famous है और आप को college में सारे facilities देखने को मिल जाते हैं पर दोस्तों फिर भी college since city से दूर है तो जरा सा तो आपको कुछ ना कुछ कमी देखने को मिलेगा पर ये चलिए दोस्तों कुछ ना कुछ कमीों के साथ अगर बहुत कुछ अच्छा है तो भी बहुत सारी चीज़े अच्छी है बात करते हैं दोस्तों इस particular college की fee structure में तो जरा सा increment आया है फिर भी अभी भी fees काफी कम है 70,000 में आपकी admission के बाद आपको 46-50,000 तक का per semester fees देखने को मिलता है इस college ये बात पिरे तो latest placement details की तो दोस्तों आप लोगों को इसका जो fee structure के इसाब से इसका placement भी average हो रहा है इस college में बताएं तो 83% की जो है placement हुई है इस साल क्योंकि आपको पता है बहुत सारे core branches भी इस college में पढ़ाये जाते हैं जिसमें जो 83% placement काफी बहतरी है और highest packaging होने 13.5 जो maximum या private colleges का हुआ है इसके इलावा 4 lakhs का जो average package है अब आप सोचे 2023 की placement बहुत खराब हुई थी क्योंकि यह अभी decision चल रहा है बड़ इसके इलावा 2022 में जब placement सबकी बहतरी हुई थी तब इनकी 84% placement के साथ 4 lakh का average चल रहा था तो बहुत सारा जो है placement improvement हुआ है दिन प्रति दिन college में और मुझे लगता है कि आने वाले समय में BC Roy Engineering College college के highlights की बात करें दोस्तों तो कभी-कभी इसको जो है 2022 में 201 से लेकर 250 के अंदर NIRF ranking भी मिली थी ये college NAC accredited भी है और NBA में बहुत सारे जो उनका courses है वो भी accreditation के साथ आते है college की campus की photos आप देख सकते हो college में दोस्तों हर तरीके का fest आपको देखने को मिल जाता है बढ़ हाँ inaugurations बने participation काफी कम होते है private college होते हुए और जो है आपर सिर्फ एक ही college है दुरगापूर में cutoffs के बारे में तो cutoffs आपके screen पर आप लुको दिख रहा होगा round 3 का 2022 के cutoffs general category के इसके इलावा अलग-अलग category के जो आपको cutoffs है दोस्तों वो आपको internet में देखने को ज़रूर मिल जाएंगे इसके इलावा gelade की cutoffs भी आप अपने screen पर देख पा रहे हैं तो आप देख लीजिए के cutoffs आपके कितने हो सकते हैं और आपको किन तरीके की rank चाहिए इन colleges पर जाने के लिए इस college में अगर आसपास दुर्गापूर के रहते हो और आपकी rank इनकी कारफी करीब है तो आप इस college को consider कर सकते हो one of the ghost colleges आपके लिए पढ़ सकता है तो इसके इलावा अगर आप जो है अच्छी जगापर admission लेना चाहते हैं दुर्गापूर में direct admission करवाना चाहते हैं तो आप करवा सकते हैं management कोटा के दुआरा उसमें जो है आप इतने details में contact कर सकते हैं इसके इलावा आपको counseling में समझ नह motive है इस वीडियो में आपको जरूर देखने को मिलेगा वीडियो पसना है तो वीडियो को like कीजिए चैनल को कीजिए सस्क्राइब